राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं भक्तों आप सब? आई होप सभी अच्छे होंगे। मैं संगीता शर्मा Bhakti Bhajan Riya के चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो भक्तों, जो आज की वीडियो है रमा एकादशी पे लड्डू गोपाल जी की सेवा कैसे करनी है, तो आज की वीडियो वही है। और रमा एकादशी है 9 नवंबर की, व्रत 9 नवंबर को रखा जाएगा। तो लड्डू गोपाल जी को आप पंचामृत से स्नान करा सकते हो, चंदन के पाउडर से स्नान करा सकते हो। तो मैं करा रही हूँ यहाँ पे चंदन वाले पानी से स्नान, जो केसर चंदन है उससे मैं इनको स्नान करा रही हूँ। मैंने आपको दोनों चीज बता दी, चाहे पंचामृत से कराएँ चाहे केसर चंदन से आप इनको स्नान कराएँ। अब इनको हम कराएँगे साफ जल से स्नान। और जिस बर्तन में मैंने इनको स्नान करा रही हूँ उसमें मैंने फूलों का आसन दे दिया था। आप चाहे थोड़े से तिल रख सकते हो, थोड़े से फूल रख सकते हो, कुछ भी रख सकते हो दोनों में से। अब लड्डू गोपाल जी को मैं करा दूँगी साफ जल से स्नान। और ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का आप जाप जरूर से करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। तो लड्डू गोपाल जी को मैंने स्नान करा दिया है और जो इनका स्नान का जल है किसी भी पौधे में डाल सकते हो। अब मैं इनके इनके टॉवल से पोंछ लूंगी और अच्छे से इनको फिर इत्र की मसाज दूंगी। तो इनको मैं पोंछ लेती हूँ और कपड़े पहना देती हूँ। पहले लड्डू गोपाल जी को मैंने तैयार कर लिया है, अच्छे से श्रृंगार करें इनका एकादशी पे। अब साथ में मैं ना इनको गाय माता भी, लड्डू गोपाल जी का श्रृंगार हो चुका है और इनके पास मैं ना गाय माता भी बिठा दूंगी और फिर लगाऊंगी इत्र इनको। तो ये गाय माता साथ में बिठा देंगे लड्डू गोपाल जी के। तो ये मैंने गाय माता बिठा दी है साथ में। अब मैं थोड़ा इत्र लगा दूंगी इनकी ड्रेस पे, इस तरीके से स्प्रे कर दूंगी थोड़ा सा, ताकि महकते रहे हमारे लड्डू गोपाल जी। और अब मैं पहना दूंगी इनको माला। अगर आपके पास माला है माला पहना दें, फूल है तो फूल भी पहना सकते हो। हो सके तो आप उस दिन माला जरूर लेके आए रमा एकादशी पे। तो मैंने इनको माला पहना दिया है। अब लड्डू गोपाल जी को मैं तुलसी भी अर्पण कर दूंगी इस तरीके से। तो रमा एकादशी पे हमें लड्डू गोपाल जी की इसी तरीके से सेवा करनी है। अब लड्डू गोपाल जी के पास मैं भोग रख दूंगी। आप उस दिन पान का भोग लगाएं लड्डू गोपाल जी को, और ये गुड़ और तिल है लड्डू गोपाल जी के पास रख देंगे भोग में। उस दिन आप ये भोग जरूर लगाएं लड्डू गोपाल जी को, तिल का और गुड़ का, या इससे बनी कोई मिठाई का भी भोग लगा सकते हो। एक गिलास में मैं रख दूंगी जल, इसमें भी मैंने तुलसी पत्र डाल दिया है। अब लड्डू गोपाल जी की कर लेंगे हम आरती। तो जो भी आप आरती करते हैं लड्डू गोपाल जी की, वो आरती कर लें और कोई भी फ्रूट्स का भी आप भोग लगा दें। और सभी में तुलसी जरूर डालनी है आपको। तो अब कर लेंगे हम आरती लड्डू गोपाल जी की। जो भी आप आरती करते ना, आरती कर लेंगे।
दीपक धूप जला लें, चाहे तो आप कपूर से भी आरती कर सकते हैं। तो इस तरीके से आरती कर लेंगे। आरती करने के बाद हम आरती कर लेंगे ठंडी। तो ये हमने आरती रख दी है यहाँ पे और थोड़ा सा हाथ में ले लिया जल। तीन बार हम इस तरीके से घुमा के साइड में ये जल छोड़ देंगे और फिर दे देंगे हम आरती लड्डू गोपाल जी को। खुद भी आरती ले लेंगे और सभी भगवान को भी हमें आरती देनी है। तो हमें लड्डू गोपाल जी की रमा एकादशी पे इस तरीके से सेवा करनी है। तो अभी इसमें तो अब इस वीडियो का हम यहीं पे एंड करते हैं। अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट कर देना। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मिलेंगे आपसे दूसरी वीडियो में। राधे राधे।